साथमें वेतन आयो को लागू किये जाने पुरानी पेंशन वेवस्ता को भाल किये जाने और अधिवर्षता की आयू 62 से बढ़ा कर 65 वर्ष किये जाने सहित कई अनियमांग को लेकर संटेंडूस डिगरी कालिश के शिचकों ने सोमार को अपने हाथ पर काली पटी बांद कर क कालिश परीसर में विरोध परदर्शन किया शिचकों का कहना है कि गौक्टा सहित कई अनिशिचर संगठनों के निर्देश पर ये आंदोलन किया जा रहा है इसी करम में आगामी 28 अगस को संटेंडूस कालिश के शिचक गौरफपूर विश्विदैले और 20 तारी को इको प है गौरफपूर निउस समधाता से बात करते वे सेंट्रेंडूस कालिश शिचक संग के अध्यक्ष डाटर रविद्र कुमार ने कहा सद्सक्राइब शिच्छका है के बात थाग्डी बात जनद करते गड़िश समय और विश्विद्र करते शमय शिचक के गड़杂ने और 20 तारी के अध्यक्ष झाटर शिकिच। दॉक्टर रेविंद कुमार, यह हमारा जो धरना परदर्शन हुआ है, यह धरना परदर्शन बैसेकली हमारे प्रादेशिक संगठन याइफ़ पॉक्टो और जिला शंगठन गुवाक्टा के आहवान पर जो है किया गया है बैसेकली इस धरना परदर्शन का प्रादेशिक सार्तों बेतन कमिशन के सारे नियमों को लागु करने के लिए है पुरानी परदर्शन बेवस्ता जो सरकार ने इसको बंद कर दिया है उसे लागु कराने के लिए है और दिवर्शता की जो आई है 62 से बढ़ा करके 65 वर्श करने के संदर में किया गया यह जो है प्रदर्शन आज हम लोगों ने जो है काली पटी बांग करके जो है सुरू करने का काम किया है आने वाले जो है अगर सरकार हमारी मांगों के प्रती जो है गंभीरता नहीं लेती है तो ऐसी परदर्शन 28 तारीकों गोर्प और बिश्वी दयाले के प्रशासनी घौन पर धर्ना परदर्शन करने के काम करेंगे और 20 तारीकों जो है मानगनी उम्रेकास सर्माजी के द्वारा एक धर्ना परदर्शन पुराणी पेंशन के बहाली के संदर्म में है वो हम दोने से चाहए जो है कल भी लागो। हाँ सच्छड़ कार कि से और जो सी तोर पर बच्चे प्रवाईट हो रहे हैं प्रवाईट हो रहे हैं